शुक्लाम परधरं विष्णुम् शशिवर्णन चतुर्भुजं। प्रसन्न वद्नन ध्यायेत सर्व विग्नो पशांतये। ओम श्री कृष्ण परब्रह्मने नमह ध्यान श्लोकाह। पारथाय प्रतिबोधिताम भगवता नारायनेन स्वयं। व्यासेन ग्रथिताम पुराण मुनिनाम अध्ये महाभारतं। अद्वेता मृत वर्षिनीम भगवतीम अष्टादशा ध्यायनीम। अम्बत्वा मनुसंदधामी भगवत गीते भवद्वेशिनीम। ओम श्री कृष्णा परब्रह्मने नमहा। ओम कृष्णा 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 नमहा। सभी को सूप्रभात और जै श्री कृष्णा। आज हम गीता दर्पन जो श्री रामसुक दास्ती द्वारा रचित है। उसमें गीता में द्विध सत्ता का वर्णन करेंगे। तो आपके साथ शेयर करती हूं। द्विविधा द्रश्यते सत्ता विकारण्य विकारणी भूत्वा सतो भवित्री च सतो नित्या सनातनी। तो क्या है कि सत्ता न दो टाइप्स की होती है। एक होती है विकारी और दूसरी होती है आविकारी। जो उत्पन होने के बाद जो सत्ता होती है वो विकारी सत्ता होती है क्योंकि उसमें निरंतर परिवर्तन होता रहता है। तो वो विकारी है और जो सत्ता स्थ है जो वो अविकारी सत्ता कहलाती है क्योंकि उसमें कभी भी परिवर्तन नहीं होता थोड़ा सा भी इसलिए गीता के दूसरे अध्याय के सोलवें शलोक में भगवान कहते हैं कि जिसका कभी भाव यानि सत्ता नहीं होता वो असत है विका तो जो उत्पन होने के बाद सत्ता वाला दीखना, बढ़ना, अवस्थांतर होना यानि बदलना, ख्षीण होना और नष्ट होना ये छे विकार मात्र संसार में होते हैं। अब इनको explain करते हैं जैसे बच्चा पैदा होता है। पैदा होने के बाद बच्चा है, ऐसा दीखता है, वो बढ़ता है, उसकी अवस्थाओं में परिवर्तन होता है, वो ख्षीण होता है और अंत में मर जाता है। ये छे विकार शरीर संसार में होते हैं, आत्मा में आत्मा न जनमती है, न पैदा होकर सत्ता वाली होती है, न बढ़ती है, न बदलती है, न ख्षीण होती है और न मरती है। ये है गीता 2.20 के हिसाब में दिया हुआ है ये सब। तो गीता में जहां-जहां शरीर और संसार का वर्णन हुआ है, वह सब विकारी सत्ता का वो सब अविकारी सत्ता का वर्णन है अब जाताव्य यह है कि उत्पन्न होने वाली विकारी सत्ता अनुत्पन्न अविकारी सत्ता के ही अधीन रहती है क्योंकि विकारी सत्ता की सोतंत्रता ही नहीं मतलब जो जिसमें विकार आ रहा है वो उसकी अपनी सोतंत्र कोई सत्ता नह पर वो हमेशा आविकारी सत्ता के अंतरगत में ही रहती है परंतु आविकारी सत्ता जो है वो विकारी सत्ता के अधीन नहीं है क्योंकि वो स्वतह सिद्ध है मतलब ईश्वर जो है उनकी जो सत्ता है वो स्वतह सिद्ध है वो किसी के अधीन नहीं है जहां विकारी सत्ता नही है विकारी यानि कि जो बदल जाती है नश्ट हो जाती है जहां विकारी सत्ता नहीं है अर्थात जहां देश काल वस्तू व्यक्ति घटना परिस्तिती और क्रिया नहीं है वहां भी आविकारी सत्ता जोंकीतियों परिपून रहती है यह आविकारी सत्ता देश काल वस्तू हर सरवत्र परिपून है अविकारी सत्ता को जानने वाले और न जानने वाले मानने वाले और न मानने वाले में भी यह अविकारी सत्ता समान रूप से परिपून है अविकारी सत्ता को जाने चाहे न जाने माने चाहे न माने स्विकार करें चाहे न करें यानि अगर आप एथ स्विकार करें अनुभव में आये चाहना आये पर वो रहती ही है ये जानने मानने स्विकार करने के अधीन नहीं है अविकारी सत्ता विकारी सत्ता के बिना भी जोंकीतियों विद्धमान रहती है पर विकारी सत्ता अविकारी सत्ता के बिना रही नहीं सकती क्योंकि उसका विकारी सत्ता वाले शरीर इंद्रियां आदी के द्वारा ही तो अविकारी सत्ता का जान होता है यानि कि हम अपनी इंद्रियों से ही तो प्रभू के बारे में सोच रहे हैं तो जो हमारी अविकारी सत्ता है उसी से तो हमारी विकारी सत्ता है उसी से तो हम अविकारी सत्ता का जान कर रहे हैं, अनुभव कर रहे हैं, आतहा आविकारी सत्ता, विकारी सत्ता के अधीन हो गई की नहीं हो गई, तो इस बात का क्या उत्तर है, तो इस बात का उत्तर ये है, कि ऐसी बात नहीं है, विकारी सत्ता के द्वारा आविकारी सत्ता की अनुभूती नहीं होती, प्र की अनुभूती होती है ऐसा भाव रहेगा तब तक अन्तहकरण में विकारी सत्ता की महत्ता रहेगी जब तक विकारी सत्ता की महत्ता रहेगी तब तक मनुश्य अविकारी सत्ता की बातें सीख सकता है पढ़ाई कर सकता है व्याख्यान दे सकता है पुस्तकें लिख सकता है प अनुत्पन्न सत्ता का अनुभव नहीं हो सकता अभी आते हैं next point पर कि फिर ये शंका है कि चरम यानि अन्तिम वृत्ति तो अनुत्पन्न सत्ता का बोध होने में कारण बनती ही है अतहा उत्पन्न सत्ता के द्वारा ही अनुत्पन्न सत्ता का बोध हुआ ये भी उसी तरह का क तो इसका आंसर क्या है तो इसका समाधान ये है कि नहीं चरम वृत्ती से संबंद विच्चेद होने पर भी अनुत्पन सत्ता का शुद्ध सरूप का यथार्त अनुभव होता है। उत्पन सत्ता से समंध रहते हुए शुद्ध सरूप का बोध नहीं होता प्रत्युत वरत्ती सहित तत्व का ही बोध होता है वरत्ती के रहते हुए समाधी और व्युथान ये दो अवस्थाएं होती है परंतु वास्तविक बोध में ये दो अवस्थाएं नहीं होती है वास् व्रत्ती से बोध नहीं होता प्रत्युत व्रत्ती से सम्मंद विच्चेद होने से बोध होता है जो क्रम से साधना करते हैं अर्थात श्रवन, मनन, निदी, ध्यासन, ध्यान, समाधी, सभीज, निर्भीज ऐसे क्रम से साधना करते हैं उनके लिए ही व्रत्ती कुछ समय के लि प्राहित् होने से ही होगा ऐसे तो स्थूल शरीर से स्थूल पदार्तों से और स्थूल क्रियाँ से भी संसार की सेवा जिससे अंतहकरण शुद्ध होता है शुद्ध अंतहकरण परमात्मा के सम्मुक होने में सहायक होता है शुद्ध अंतहकरण करण सापेक्ष साधन में अर्थात क्रम से किये जाने वाले साधन में ही सहायक होता है पर उस साधन में अंतहकरण का जो महत्व है वह तत्व अंतह करन से संबंध विच्छेद किया जाता है कारण की स्वतह सिद्ध सत्ता करण सा पेक्षन नहीं है अर्थातवा किसी करण की अपेक्षा नहीं रखती। कुछ भी चिंतन ना करें समाधी की भी भावना ना करें चुप हो जाएं तो इस चुप में सुरूप सिती स्वतह होती है क्योंकि वह तो पहले से ही है। साधक जब तक विकारी सत्ता का उपभोग करता है उससे सुख लेता है चाहे वो समाधी ही क्यों न हो तब तक विकारी सत्ता की महत्ता नहीं हटेगी और महत्ता हटे बिना स्वतह सिद्ध अविकारी सत्ता की प्राप्ति नहीं होगी मनुष्य विकारी सत्ता को प्राप्त करने में नहीं अतहा विकारी सत्ता अविकारी सत्ता की प्राप्ती का कारण नहीं हो सकती और अविकारी सत्ता विकारी सत्ता का कारण नहीं हो सकती ना सतह सज्जायेत तो मनुश्य केवल आविकारी सत्ता जो परमात्मा है उसको प्राप्त कर सकता है विकारी सत्ता जो सांसारिक पदार्थ हैं उनको प्राप्त ही कर ही नहीं सकता क्योंकि मनुश्य विकारी सत्ता को सांसारिक पदार्थों को कितना ही इखटा कर ले जैसे माले गनीमत ये लोग इखटा करते थे रैगिस्तान का जो नभी था मुहम्मद वो कितने लोगों कार्माओं को लूट लूट कर उसने माले गनीमत इखटा किया पर वो उसके साथ सदा नहीं रह सकते चाहे तो मनुष्य रहते हुए वे पदार्थ चले जाएं चाहे उनके रहते हुए मनुष्य चल प्राप्ती ही हुई अविकारी सत्ता को विकारी सत्ता से आज तक कुछ भी नहीं मिला मिला संभवी नहीं है तात पर है कि शरीर इंद्रिया मन बुद्धी आदि से स्वयम को कुछ मिला नहीं मिलता नहीं मिलेगा नहीं और मिल सकता भी नहीं विकारी सत्ता तो अभावस औ रूप है नासतो विद्यते भवहा 2.16 अतहा विकारी सत्ता संसार प्राप्त दीखते हुए भी अप्राप्त ही है और अविकारी सत्ता यानि परमात्मा अप्राप्त दीखते हुए भी प्राप्त ही है अविकारी सत्ता को प्राप्त करने में मनुश्य समर्थ है और मनुश्य क उसकी प्राप्ति की सब सामगरी जो है वो मिली हुई है तो अब हमारे पास question होता है कि विकारी सत्ता से आविकारी सत्ता को कुछ भी नहीं मिलता ये बात एकदम सच है ठीक है फिर भी विकारी सत्ता से कुछ मिलेगा ये वहम रहता है ये वहम कैसे मिटेगा यानि जो विकार सकता है जो आप ये सब माले गनीमत इखटा कर लेते हो इससे कुछ तो मिलेगा ये वहम रहता है तो ये वहम कैसे मिटाएं तो उसका जवाब ये है कि ये बात एकदम कि साधक जो है वो अपने विवेक का जो जो आदर करेगा यानि अपनी विज्डम का जो जो वो रिस्पेक करेगा त्यों तो ये वहम मिटता चला जाएगा अंत में ये वहम सरवता मिट जाएगा और विवेक अविकारी सत्ता की प्राप्ति कराकर स्वयम शांत हो जाएगा यानि आपका सबकॉंशन माइंड ही आपको उस तरफ ले जाएगा अगर आप उसमें लगे रहें तो बस के साथ ही जाहिंदू राष्टर और अब से 15 मिनिट्स में हम जो हैं वो क्या बोलते हैं अपने स्ट्रीम्स चुरू करेंगे और पहले 20-25 मिनट हम न्यूज पढ़ेंगे और मैं देख लेती हूं कितनी लंबी न्यूज है उसी हिसाब से हम स्टार्ट करेंगे क्योंकि रात को आठ बजे से एक्स मुसलिम भरत हमारे चैनल पे आकर और वो बताएंगे जो एक सीरीज हम स्टार्ट कर रहे हैं एक्स मुसलिम भरत के साथ और वो हमें जो इसलामिक इन्वेडर्स हुए हैं उनके बारे में बताएंगे और पहला इन्वेडर्स जो है वो क्या नाम है उसका तो हम ऐसा करते हैं कि आपसे आदे गंटे में स्टार्ट करते हैं क्योंकि न्यूस इतनी ज़्यादा नहीं है कि हम आदे गंटे तक पढ़ते रहें तो हम साथ पैंतालिस पे स्टार्ट करेंगे अपनी स्ट्रीम, पंदरा मिनट नियूस पढ़ेंगे और फिर भरत जी हमें अपने इन्वेडर्स के बारे में बताएंगे, तो इसी के साथ ही आपको जै हिंदूराश्ट्र और तेज कपिल जी आप पूछ रहे थे कि मैं कैसे तो आपकी भावना का बहुत बहुत साथवाद, लेकिन मुझे पैसों की बिल्कुल भी आवशक्ता नहीं है, मैं बहुत कमफर्टेबल रहती हूँ और मेरा मन करता है मैं इंडिया में लोगों को बाटूं पैसे जो बहुत जरूरत मन्द है, अच्छे लोग हैं, स्पेशल पुजारी वगरा जो है, जो बहुत ब्रामन पूरा परिवार उन पे पलता है, थोड़े से पैसों पर, तो उनके लिए कुछ करना चाती हूँ, लेकिन मैं यहां से बैठके नहीं कर सकती हूँ, मिरे को प्रॉबलम आती है पैसे भेजने में, तो आप मेरे नाम से उनको के पैसे दे, मुझे याद है मेरी मा मुझे पैसे दे के बोलती थी कि जाओ, यह पुजारी के हाथ में दे कराना, केवल पुजारी के हाथ में देना, ऐसे मुझे से बार बार, जब मैं छोटी थी तो मुझे से बार बार, मुझे से बोलती थी पुजारी के हाथ में ही देना ति कहीं मैं कि इधर उधर ना डाल दूँ तो ये बात आपको याद रखनी है कि आपको पुजारी के हाथ में देना है तो ये ये मतलब सनातन शरण जी आपका मुझे समझ में नहीं आया आप मेरे से बैक में आके मिलिए कौन सी फोटो का आप कह रहे है और मैं सबको कहती हूँ कि मैं एक जगे लिख दूँगी कि जितने भी सनातनी है वो मेरे सारे वीडियोस को यूज कर सकते हैं कोई भी क्लिप काट सकते हैं कोई भी फोटोस सब कुछ यूज कर सकते हैं बस उसकी integrity बनाए रखनी है मतलब यह नहीं कि आप उसको हसी मजाक में बीच में मेरा एक clip दिखाके उस पर हसने लगे मतलब इसी लिए सनातनियों के लिए यह मैंने offer extend नहीं किया है बाकी muslimानों के लिए बाकी जातियों के लिए केवल मैंने सनातनियों के लिए यह option देती हूँ कि वो मेरी कोई भी वीडियो जो है लगा सकते हैं अपने channel पर thumbnail change करके और मैं ऐसा लिख के दे सकती हूँ कुछ भी लगा सकते हैं बस उसमें मेरे मूंग से दूसरे अधिटिंग करके उसकी integrity अगर रखें तो जो कत्यों उठाके आप लगा सकते हैं कहीं भी clip काट के चाहें पूरा जैसे भी है अभी मुझे नहीं पता आप कौन सी photos की बात कर रहे हैं लेकिन आप जो है मेरे से back में बात करिये मैं आपको एक link दे देती हूँ तो आप मेरे से exactly बताईए कि कौन सी photos आप कह रहे हैं मुझे समझ में नहीं है मैंने आपको link दे दिया बैक में आके मुझे से बात कर सकते हैं जै हिंदू राष्ट्रा और ईश्वर करें आपको और आपके परिवारों को नर्पिशाच्छ से बचाए रखें मिलते हैं अपसे आदे गंटे बाद